अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम दोबारा TPACK से शुरू करने जा रहे हैं और थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे कि TPACKs क्या हैं और इसके एक्रोनिम्स क्या हैं और इनके ज़रा डिटेल में मीनिंग क्या है। तो आपके सामने जो फिगर है इसके अंदर एक इंटीग्रेशन है जिसमें आप साफ देख सकते हैं कि टेक्नोलॉजिकल नॉलेज चाहिए हमारे आज के टीचर को, उसको अपने कंटेंट जो वो सब्जेक्ट पढ़ा रहा है उसके ऊपर कमांड चाहिए और पेडागॉजिकल नॉलेज चाहिए कि वो सब्जेक्ट पढ़ाया कैसे जाएगा। तो यहाँ से तो हमें साफ पता चलता है कि TPACK बुनियादी तौर पे एक ऐसा फ्रेमवर्क है जो टीचर ट्रेनिंग का हिस्सा है। ये प्री सर्विस में भी होती है, यानी अभी आप टीचर नहीं बने, आप प्रोग्राम कर रहे हैं, सर्टिफिकेशन कर रहे हैं, डिग्री कर रहे हैं टीचर एजुकेशन की, उसके अंदर भी ये ट्रेनिंग दी जा सकती है और इन सर्विस टीचर ट्रेनिंग का भी हिस्सा हो सकती है, जहाँ टीचर को एम्पावर किया जाए कि ये तीनों डोमेन्स को किस तरीके से कंबाइन किया जाए ताकि उनका अपनी स्किल्स नॉलेज इन्हेंस हो और बच्चों को भी वो बेहतर तरीके से सपोर्ट कर सकें। तो हमारे सामने TPACK के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन है जिसे हम गो थ्रू करते हैं। मिशिगन स्टेट यूनिवर्सिटी से दो इम्पॉर्टेंट लोग हैं जिन्होंने ये फ्रेमवर्क जो है, ये मॉडल है, प्रपोज किया है, मिश्रा और कूलर्स ने। 2006 के अंदर उन्होंने ये फ्रेमवर्क बनाया था आ, और इसके अंदर बुनियादी मकसद ये था कि किस तरीके से टीचिंग को और कंटेंट को आपका एड टेक के साथ कंबाइन किया जा सके, टीचर्स को टेक्नोलॉजी इंटीग्रेशन की तरफ लेके आया जा सके। TPACK जब इमर्ज हुआ तो ये मोस्ट इन्फ्लुएंशियल थियरीज़ में से एक थियरी थी। उसकी वजह यह है कि इसके अंदर ना सिर्फ इंटीग्रेशन है आपकी कंटेंट की, प्रोफेशनल डेवलपमेंट की, बल्कि रिसर्च की भी। और हमें स्टडीज़ बताती हैं कि ये इस किस्म का मॉडल और फ्रेमवर्क है कि दूसरा कोई ऐसा मॉडल अभी तक ऐसा नहीं आया जो इतनी ज़बरदस्त तरीके से टीचर्स की प्रोफेशनल डेवलपमेंट का कोई मैकेनिज़्म बता सके जहाँ तीनों डोमेन्स जो हैं वो इंटीग्रेट हो सकें। ये तो हम जानते ही हैं कि एक स्कूल के अंदर डिफरेंट सब्जेक्ट जब पढ़ाए जाते हैं तो हर सब्जेक्ट की नेचर डिफरेंट होती है और वो डेफिनेटली डिफरेंट होता है दूसरे सब्जेक्ट से, उसमें डिफरेंट किस्म का कंटेंट होता है, उसको पढ़ाने का तरीका डिफरेंट हो सकता है। ये भी डिफ़र करता है कि आपकी क्लास में बच्चे किस किस्म के हैं, उनकी डेमोग्राफिक क्या है, आप किस ग्रेड को पढ़ा रहे हैं। सो डेफिनेटली एक मॉडल सब पे अप्लाई नहीं हो पाता। TPACK आपको क्या चीज़ फ्राहम करता है? वो आपको एक ऐसी एक्सेसिबिलिटी फ्राहम करता है जिससे आपका ग्रेड लेवल, कंटेंट की डिफ़िकल्टी, आपके बच्चे, आपकी बुक्स, इनके अंदर जो डिफरेंसेस मौजूद होते हैं, ये हर ग्रेड लेवल, हर कंटेंट के साथ वर्कआउट कर जाता है। टीचर्स जो है इसे मॉडिफाई करके अपनी नीड के मुताबिक इस्तेमाल कर सकते हैं एकेडमिक्स में बच्चों को सपोर्ट करने में। अब TPACK के अंदर डिफरेंट किस्म के एक्रोनिम्स हैं। जब हम इस मॉडल को पढ़ते हैं, वन बाय वन देखते हैं हम क्या है। सबसे पहले आता है सी के, जो कि स्टैंड बाय करता है किसके लिए? कंटेंट नॉलेज के लिए। अब कंटेंट नॉलेज क्या है? ये आपका सब्जेक्ट मैटर नॉलेज है। अगर आप फाइन आर्ट्स पढ़ाते हैं तो उसका कंटेंट नॉलेज अलग है, कंप्यूटर का अलग है, मैथ का अलग है, उर्दू का अलग है, और हर टीचर जो है वो अपने कंटेंट में एक एक्सपर्टीज़ रखता है। हर सब्जेक्ट की अपने कॉन्सेप्ट्स होते हैं। मिसाल के तौर पे साइंस में फ़िज़िक्स के कॉन्सेप्ट अलग हैं।
कंप्यूटर साइंसेस में कॉन्सेप्ट अलग हैं, अर्ली चाइल्डहुड के कॉन्सेप्ट्स अलग हैं और थीरीज़ होती हैं जो आपने थीरीज़ पढ़ी होंगी, हर सब्जेक्ट की थीरीज़ होती हैं। उसका एक ऑर्गेनाइजेशनल फ्रेमवर्क होता है जो उसको दूसरे सब्जेक्ट से डेफिनेटली अलग कर देता है। ये तमाम की तमाम कंटेंट नॉलेज के अंदर चीज़ें आती हैं। इसके अलावा कंटेंट नॉलेज के अंदर वो तमाम चीज़ें भी आती हैं जो रिसर्च स्टडी से रिलेटेड हैं कि आपके फील्ड में कौन से नए काम हो रहे हैं और बुनियादी तौर पे इस किस्म का जो आपका कंटेंट है या सब्जेक्ट है उसको पढ़ाने के तरीक़ेकार क्या हैं, किस तरीके से ये सब्जेक्ट बच्चों को सिखाया जा सकता है, ये भी कंटेंट नॉलेज के अंदर ही आता है। दूसरा, कंटेंट नॉलेज जो है डिसिप्लिन वाइज और ग्रेड वाइज वेरी करता है। ये तो बहुत ही आसान है इसको समझना। आ, अगर आप सिर्फ उर्दू ही पढ़ा रहे हैं तो ग्रेड वन की उर्दू ग्रेड फाइव की उर्दू से डिफरेंट है। ग्रेड फाइव की जो उर्दू की रिक्वायरमेंट है वो मैट्रिक की उर्दू से डिफरेंट है। तो ना सिर्फ ग्रेड वाइज और डिसिप्लिन वाइज बल्कि ग्रेड वाइज भी हमारे लेवल डिफरेंट हो जाते हैं। टीचर से जो एक्सपेक्टेशन होती है कंटेंट नॉलेज की वो भी डिफरेंट होती है और डेफिनेटली स्टूडेंट से जो एक्सपेक्टेशन होती है वो भी डिफरेंट होती है। दूसरी जो चीज़ आ रही है हमारे पास एक्रोनिम में वो है पैडागॉजिकल नॉलेज, जिसको हम कहते हैं आर्ट ऑफ टीचिंग, किस तरीके से पढ़ाया जाए उसको हम यहाँ कह रहे हैं पीके। ना सिर्फ पैडागॉजिकल नॉलेज में टीचर्स को ये अंडरस्टैंड करना पड़ता है कि क्या प्रोसीजर और टेक्निक्स इस्तेमाल करें, कौन सी बेहतरीन टीचिंग स्ट्रेटजीज़ हैं उनके सब्जेक्ट एरिया में जो रिसर्च उन्हें बता रही है, बल्कि इसके अंदर आपके गोल्स भी आते हैं, करिकुलम के ऑब्जेक्टिव भी आते हैं, आपके एजुकेशन के, आपके स्टूडेंट लर्निंग आउटकम भी आते हैं और इसके अंदर आपका लेसन प्लानिंग भी आ जाती है, आपकी पैडागॉजिकल स्किल्स के अंदर, इसके अंदर आपकी एवेलुएशन स्किल्स भी आ जाती है, क्लासरूम मैनेजमेंट स्किल्स भी आ जाती हैं। और आपने इसके अंदर ये भी स्टडी कर सकते हैं कि स्टूडेंट के लर्निंग स्टाइल क्या है आपकी क्लास में और आप फिर उन्हें किस तरीके से according to their learning style बेहतरीन तरीके से स्ट्रैटेजी को इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला आता है टेक्निकल नॉलेज, ये अगला एक्रोनिम है और टेक्निकल नॉलेज डेफिनेटली रेफ़र करता है कि आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग है, कितनी प्रोफिशिएंसी है, रेंज ऑफ टेक्नोलॉजीज़ जो हमें इस वक्त अवेलेबल हैं और टेक्निकल जो हमें इंस्ट्रूमेंट अवेलेबल हैं उससे रिलेटेड मटेरियल अवेलेबल है, आ, किस किस्म की हमारी एक्सपर्टीज़ है उनके बारे में, हम कितना उनको बेहतर तरीके से जानते हैं और कितने बेहतर तरीके से हम एड टेक थिंकिंग जो है वो कर सकते हैं और आ, उसे हम अपनी क्लासरूम में, अपनी पैडागॉजिकल स्किल्स में, कंटेंट में, लेसन प्लानिंग में, असेसमेंट में, मैनेजमेंट में, लर्निंग स्किल में इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अंदर ये नॉलेज भी आता है कि जो भी आप टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करने जा रहे हैं आपको उसके बारे में पता होना चाहिए कि वो आपके स्टूडेंट को लर्निंग में सपोर्ट करेगी, किस हद तक सपोर्ट करेगी, उस टेक्नोलॉजी में वो कौन सी लिमिटेशंस हैं जो स्टूडेंट की लर्निंग को आ, रोक सकती हैं या उसमें रुकावट बन सकती हैं। तो ये तमाम नॉलेज टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कि वो कितना सपोर्टिव है, इन सपोर्टिव है, कितनी तरीके से इस्तेमाल हो सकता है, नहीं इस्तेमाल हो सकता, टीके के अंदर आता है।